हेलो जी, राम राम जी, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपको रियल ब्राइडल मेकअप दिखाऊंगी, कैसे ब्राइडल का मेकअप करते हैं। सीटीएम मैंने कर लिया है, अब मैं लगा रही हूँ मॉइस्चराइज़र। आप कौन सा भी मॉइस्चराइज़र ले सकते हो, निविया का, पॉन्ड्स का, कोई भी मॉइस्चराइज़र ले सकते हो। आपके पास क्लींजिंग मिल्क न हो तो आप कच्चे दूध से भी फेस को क्लीन कर सकते हो। थोड़ा सा कच्चा दूध लेके और फेस पर लगाएं और फिर उसे कॉटन से साफ कर लें। अब मैं लगा रही हूँ प्राइमर, फेस पर प्राइमर लगा दूँगी। अब मैं प्राइमर लगाने के बाद ऐसे डॉट डॉट करके फेस पर प्राइमर लगाएं और फेस की हल्के हल्के हाथ से मसाज करें एक या दो मिनट, और प्राइमर को फिर दो मिनट के लिए छोड़ दें। कोई भी प्रोडक्ट लगाते हैं उसको हम दो या तीन मिनट के लिए छोड़ें और फिर दूसरा लगाएं। अच्छे से प्राइमर अप्लाई कर दे फेस पर। ये लड़की बहुत सुंदर थी और इनका कलर भी फेयर था। ज़्यादा इसके फेस पर दाग धब्बे नहीं थे। प्लीज़ चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो जी। आपके सपोर्ट से ही आगे बढ़ा जाएगा। अब मैं आईज पर थ्री ज़ीरो थ्री ऑरेंज कलर का कंसीलर लगाऊंगी। ये जहाँ जहाँ डार्क से सर्कल हो वहीं वहीं पर लगाएं। दोनों आईज पर लगा दूंगी। अच्छे से अप्लाई करें। आप बुरश की हेल्प से भी लगा सकते हैं, उंगली से भी लगा सकते हैं, किसी तरह से लगा सकते हैं। जिस तरह से कंफर्टेबल हो उसी तरह से लगाएं। मैं उंगली से लगा रही हूँ। दोनों आईज पर लगा दिया है। अब मैं आईब्रो के ऊपर लगाऊंगी। इस इससे खिलकर आईब्रो आती है, उभरी उभरी आईब्रो लगती है इससे। ये ऑरेंज कलर का है। अब मैं जहाँ जहाँ डार्क होगा वहीं वहीं पे लगाऊंगी, दाग धब्बे होंगे, इससे अच्छे से दाग धब्बे छुप जाते हैं। ब्राइडल का थोड़ा डार्क मेकअप होता है और रात में डार्क मेकअप करें।
अच्छे से अप्लाई करें। अब मैं इसको अच्छे से अप्लाई कर दूँगी। जितने अच्छे से हम आइज़ का बेस बनाएँगे, इतने अच्छे से हमारी आइज़ का मेकअप अच्छा होगा। अब मैंने ब्लेंडर को गीला कर लिया है और मैं अच्छे से सेट कर दूँगी। अब हल्के हल्के हाथ से करें, बिल्कुल रगड़े नहीं, टैप टैप करके करें। देखो जिस तरह से मैं टैप टैप करके कर रही हूँ, इसी तरह से करें। इनकी रात की शादी थी। ब्लेंडर को गीला करके लगाएं। गीला करने से ब्लैक ब्लैक बेस नहीं बनता, बहुत अच्छा बेस बना है। चाहे कितने घंटे तक रख लो, ऐसा ही रहेगा। अब मैं लगा दूंगी बेस। ये क्रायोलान का बेस है, इसके ऊपर बेस लगाऊंगी मैं। इनका फेयर कलर था, इसलिए मैं फेयर कलर का एक टोन लाइट ले, जो कलर होता है उससे एक टोन लाइट लें। मैंने एक टोन लाइट लिया है। अब मैं ब्लेंडर से सेट कर दूंगी। अच्छे से आइज के ऊपर भी अच्छे से सेट करें, इससे बहुत उभरी उभरी आईब्रो लगती है। अब मैं लगा दूँगी लूज पाउडर। अब लूज पाउडर लगाऊंगी ब्रश की हेल्प से। अच्छे से हल्के हल्के टैप टैप करके ही लगाएं लूज पाउडर को भी। अब दूसरी आइज पे लगा दूंगी। दो दो मिनट का गैप करके लगाएं। पहले कंसीलर लगा दिया था, फिर बेस लगा दिया था, फिर उसके बाद लूज पाउडर लगा दिया था। इसमें दो दो मिनट का गैप करके लगाएं।
अब लगाएँगे आई शेडो। जो इसके लहंगे की मैचिंग है, वही कलर लगाएँ। इनका मैरून कलर का लहंगा था और बहुत प्यारा लहंगा था। इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा लेके डायरेक्ट अप्लाई ना करें, थोड़ा थोड़ा लेके झड़का के तब अप्लाई करें। ज़्यादा ना लें, थोड़ा थोड़ा करके और अच्छे से ब्लेंड करें। देखो मैं कितने अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, इसी तरह से अच्छे से ब्लेंड करें। जितने अच्छे से हम ब्लेंड करेंगे इतना ही खिल के हमारा आइज़ मेकअप होएगा। ऐसे नहीं लगा दिया और वो कर दिया, नहीं, बहुत अच्छे से ब्लेंड करें। और बहुत अच्छा आइज़ मेकअप हुआ था इनका। आइज़ को ऊपर से टच करें, जैसे मैंने आइज़ को कर रखा है। और थोड़ा थोड़ा लेके ब्लेंड करें। देख सकते हो आप कितने अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ मैं। काम अच्छा होना चाहिए, चाहिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाए। कॉर्नर बनाए, साइड पीछे से थोड़ी डार्क और आगे से थोड़ी लाइट करें आइज़ को। ये हाईलाइटिंग एरिया छोड़ दिया ऊपर, ऐसे आइज़ को पकड़ के ऊपर से तब करें। अब दूसरी आइज़ पर पहले कोना बनाए, आइज़ बॉल पर, पहले आइज़ बॉल पर लगाएँ, अच्छे से ब्लेंड करें। इस एरिया को बोलते हैं आइज़ बॉल। ये आइज़ बॉल होते हैं, इस पे लगाएँ, थोड़ा थोड़ा लेके अच्छे से ब्लेंड करें पूरी आइज़ पे। ये मैंने लगा दिया है। ऐसे आइज़ को पकड़ के, जैसे मैं ऊपर पकड़ रही हूँ ना ऊपर से, ऐसे करें, बहुत अच्छा मेकअप होता है इस तरह से। मेकअप में सबसे ज़्यादा टाइम आइज़ पे ही लगता है। ये ऊपर हाईलाइटिंग एरिया है। अच्छे से क्रीज बनाएं।
थोड़ा थोड़ी सी शेड लेके करें। आप एक दूसरे की वो भी लेके कर सकते हैं। अब मैं लगा दूँगी। पहले मैं क्राइलॉन का थोड़ा थोड़ा बेस लगा रही हूँ, कट क्रीज कर रही हूँ आइज़ को। इसके ऊपर लगाऊँगी ग्लिटर। आप किसी तरह भी कर सकते हो, आगे से भी, पीछे से भी, कोने से किसी तरह भी कर सकते हो कट क्रीज। अब मैं दूसरी आइज़ पर कर दूँगी इसी तरह से। लहंगे के मैचिंग करें, जैसे इसमें गोल्डन वर्क है तो मैं गोल्डन ही करूँगी। अब लगाऊँगी ग्लिटर, गोल्डन कलर का है ये और बहुत प्यारा आइज मेकअप हुआ था इनका, बहुत प्यारा, आप देख सकते हो। मैं आइज में लगा दूँगी। रात का मेकअप था, रात के मेकअप में ही अच्छा लगता है ज़्यादातर, तो ये दिन में नहीं लगता इतना अच्छा। और बेस, बेस लगाने के बाद बहुत अच्छे ग्लिटर लगा है आइज पे। और थोड़ा थोड़ा पीछे से कोने से डार्क कर दूँगी, थोड़ा सा डार्क मैं रूम करूँगी। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना आपको मेकअप कैसा लगा। कमेंट करके बताया करो जी, ताकि हमारा हौसला बढ़े, अच्छे से अच्छे वीडियो लाने की कोशिश करें हम। अब इस साइड से डार्क एरिया कर, पीछे से कोण शेप दे के डार्क कर दूँ मैरून कलर। जो क्लाइंट की नीड हो वही काम करें, जिस तरह से वो कहे उसी तरह से काम करें। अब लगा देंगे हाईलाइटिंग। हाईलाइटिंग करने से उभरे उभरे लगते हैं और बहुत अच्छी लगती है और शाइनिंग आती है। ये गोल्डन कलर का है। अब दूसरी आइज पे लगा दूंगी।
अब लगाऊँगी लाइनर। आई लाइसिस लगाने से पहले पतला पतला लाइनर लगाएँ, फिर आई लाइसिस लगाएँ। बिल्कुल बारीक लाइन लगा दूँगी मैं और इसके ऊपर लगाऊँगी आई लाइसिस। लिक्विड लाइनर लगाएँ, जेल लाइनर ये नहीं लगाएँ, आई लैसिस लगानी हो तब मैं लगाऊँगी। अब दूसरी आईज पर इस तरह से। वाटरप्रूफ लाइनर है ये, कैमियो का लाइनर है, बहुत अच्छा लाइनर है कैमियो का। शाइनिंग बहुत अच्छी शाइनिंग है इस लाइनर में, वाटरप्रूफ है, आप कितने भी घंटे रख सकते हो इस लाइनर को। अब जेल लाइनर से मैं आई की शेप बनाऊंगी, आर्च की शेप थोड़ा थोड़ा लेके मैं ले रही हूँ ब्राउन कलर, न ज़्यादा ब्लैक। आप देख सकते हो इसकी आईब्रो में कितना गैप है, बहुत ज़्यादा गैप था इसकी आईब्रो में। अब मैं पास पास लगा लाऊंगी, ज़्यादा गैप होता है इस तरह से आप आईब्रो बना सकते हैं जेल लाइनर से। अब दूसरी लाइन आईब्रो इसी तरह से दूसरी आईब्रो को कर दे फुल। इस तरह से हम गैप को कम कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा लेकर लगाएं, एकदम से ज़्यादा न लेकर लगाएं। अब इनकी आईब्रो बहुत लंबी हो गई है, अच्छे से शेप बनाएं। थोड़ा एक्स्ट्रा लग जाए तो पूछ ले उसको कॉटन की हेल्प से या ब्रश की हेल्प से। अब मैं लगाऊंगी आई लैशेस। अब लगा रही हूँ इस पर गोंद। गोंद लगाने के बाद दो मिनट से तक रखें और फिर आइज पर लगा दें।
पहले लगा के देखें, उस पर पूछें नोज़ पर इस पर टच तो नहीं हो रहा है, फिर आई लैशेस लगाएँ। दो मिनट तक पकड़े रहें इसको, अच्छे से सेट हो जाएगी फिर। अब लगा देंगे लाइनर, मोटा लाइनर लगाऊँगी मैं अब। अब आप जेल लाइनर या लिक्विड लाइनर कौन सा भी लगा सकते हैं। मैं लगाऊँगी लिक्विड वाला लाइनर, ये बहुत अच्छा लाइनर है। अंगूठे से इस तरह से पकड़ के तब लगाएँ, अटैच ऊपर से पकड़ करके इस तरह से टाइट स्किन हो जाए है आइज की और अच्छे से लगाए है। अब कोने में साइड में लगाएँ, आपकी मर्जी है मोटा पतला लगाना, कितना बाहर निकालना है अपनी मर्जी से लगाएँ, क्लाइंट से पूछ कर लगाएँ। अब दूसरी आइज पर लगा दूँगी। अब लगा दिया दूसरी आइज पर। अब देख सकते हो इनकी आईब्रो में बहुत गैप था, अब कम कर दिया है। थोड़ा सा बाहर निकाल दूँगी इसको मैं। अब बनाऊंगी बेस। पहले जहाँ पे दाग धब्बे हो वहाँ पे थ्री ज़ीरो थ्री लगाएं। थोड़े थोड़े दाग धब्बे थे उस पर लगा दिया था थ्री ज़ीरो थ्री। छाई हो फेस पे तब लगाएं थोड़ा डार्क ब्राउन। अब इसको अच्छे से ब्लेंड कर दूंगी। पहले दाग धब्बे वाली जगह लगाएं, फिर बेस बनाएं। जहाँ जहाँ दाग धब्बे हैं वहीं पे लगा रही हूँ।
और थोड़ा एकदम ज़्यादा ना ले, थोड़ा थोड़ा करके लगाएं, थोड़ा थोड़ा करके। मैं उंगली से लगा रही हूँ, आप चाहो तो बुरश की हेल्प से, ब्लेंड के हेल्प से लगा सकते हो, ब्यूटी ब्लेंड। कितना प्यारा आइज मेकअप हुआ है इनका, बहुत प्यारा आइज मेकअप था। अब माउथ एरिया, अब टैप टैप करके बेस को लगाएं। जितना अच्छा बेस बनेगा इतने ही टाइम ते लॉन्ग टाइम ते चलेगा। अच्छे से अच्छा बेस बनाने की कोशिश करें। जितना हम ब्लेंड करेंगे इतना ही अच्छा बेस बनेगा हमारा। अच्छे से ब्लेंड करें। अब लगाऊंगी पैलेट। अच्छे से करें आइज के, आईब्रो के ऊपर के। अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। सेम होना चाहिए गर्दन पे भी और फेस पे भी। ऐसा नहीं है कि गर्दन फेस तो चमका दिया और गर्दन यूं क्यों छोड़ दी। सेम गर्दन पे होना चाहिए। अब मैं लगाऊंगी गर्दन पे। अब मैं पैलेट से थोड़ा थोड़ा बेस लेके बेस बनाऊंगी डॉट डॉट करके। पहले थोड़ा थोड़ा लेकर बनाएं।
यही गर्दन पे करूँगी। इस पैलेट से बहुत अच्छा बेस बनता है और लॉन्ग टाइम तक चलता है। ये मेकअप आप बारह पंद्रह घंटे किसी तरह रखो, बिल्कुल भी ब्लैक नहीं पड़ता। सारे के थोड़ा थोड़ा करके लगाएँ, ऐसा नहीं कहीं ज़्यादा कहीं कम नहीं, पूरे पे एक सिरे लगाएँ। आप देख सकते हो मैंने कितना टाइम दिया है बेस बनाने में। जितना हम टाइम देंगे बेस बनाने में उतना ही अच्छा बेस बनेगा, इतना ही खिल के आएगा हमारा और बिल्कुल भी ब्लैक नहीं पड़ेगा। अब आइज के नीचे अच्छे से ब्लेंड करें, थोड़ा थोड़ा लगा के। अब दूसरे आइज के नीचे अच्छे से ब्लेंड करें। अब नोज पे, चिक पे, अब इससे एक, एक लाइट टोन लेकर बेस बनाएं। ऐसा नहीं करना कि ब्लैक फेस हो तो ज़्यादा लाइट कर दें, नहीं, एक टोन ऊपर लगा लेना है। गर्दन और फेस एक साथ करें। अब कटिंग करूँगी। अब नोज की इस तरह से कटिंग करें, साइड से डार्क कलर लेके कट क्रीज करें।
अब गालों की कान से लेकर चिक तक थोड़ा मोटा मोटा करके दोनों साइड से करें। इससे उभरे उभरे गाल लगते हैं। अच्छे से फेस की शेप होती है इस ऐसे करने से। इसी तरह से फेस की कटिंग करें। जिसकी डबल चिन हो उसकी इस तरह से कटिंग करें। इसका डबल चिन नहीं थी, लेकिन इससे अच्छी शेप आओ फेस की। जिसकी ज़्यादा डबल चिन हो उसकी करें। अब नीचे से ऊपर की तरफ हल्के हाथ के हाथ से ब्लेंड करें। इससे पतला नाक हो जाए और लंबा नाक दिखा करे। अच्छे से ब्लेंड करें। इसमें मिक्स कर दें, ऐसा नहीं कि ब्लैक ब्लैक अलग से दिखे, नहीं, इसको मिक्स कर दें अच्छे से। आप देख सकते हो इनका कितना पतला नाक लग रहा है अब, और लंबा भी लग रहा है। बहुत अच्छे से ब्लेंड हो गया, बिल्कुल नहीं दिख रहा है अब अलग से। बहुत अच्छे से ब्लेंड हो गया। अब नीचे से ऊपर की साइड करें, इससे ऊपरे ऊपरे गाल लगते हैं। अब इस साइड से अच्छे से मिक्स करें, या ऐसा नहीं है कि अलग दिखे, जितना हम अच्छे से मिक्स करेंगे उतना ही अच्छा दिखेगा। अब यहाँ पे करें चिन के नीचे से, जिसका डबल चिन हो ऐसा करने से बिल्कुल नहीं दिखाई देती। इनके डबल चिन नहीं थी बिल्कुल भी। अच्छे से ब्लेंड करें। अब नोज पे करें। अब लाइट कलर लेके इस पर अप्लाई करें, जहाँ जहाँ हमने कट क्रीज किया था।
नोज़ पे। लाइट कलर लेके करें। आप देख सकते हैं इनका कितना अच्छा बेस बन के तैयार हो गया है। अब गर्दन के नीचे करें। घर पर वॉइस भर रही हूँ, थोड़ी बहुत इधर उधर की आवाज़ आ जाए, हाँ इग्नोर कर दियो। थोड़ा थोड़ा लेके अच्छे से गर्दन का भी अच्छे से बेस बनाएं। अब ले रही हूँ लूज पाउडर। टैप टैप करके पूरे फेस पर लूज पाउडर लगाएं। इस तरह से पूरे फेस पर थोड़ा थोड़ा लेके, ज़्यादा नहीं लेना, थोड़ा थोड़ा लेके लूज पाउडर लगाएं। अब नोज पे, अब लिप्स पे, पूरे उस पे। अप्लाई करें फोरहेड पे। रगड़ना नहीं है, हल्के हल्के हाथ से लगाना है पूरे फेस पर, बिल्कुल हल्के हाथ से। अब आईज के नीचे इस तरह से लगाएं। अब गर्दन पे लगाएं। अब हाईलाइटिंग करें नोज पे, फोरहेड पे। मैं फिंगर से कर रही हूँ, चिक पे, अपर लिप्स पे, चिन पे, नोज पे।
तरह से करें। ये गोल्डन कलर का हाईलाइटिंग है। अब चिन चीक पे करें। इस तरह ऊपर की साइड। ये हाईलाइटिंग का एरिया है और इसके नीचे ब्लेसर लगाएँ। कितनी अच्छी शाइनिंग आ जाए हाईलाइट बहुत अच्छी शाइनिंग आ जाए, आप देख सकते हो बराबर लग रहा अलग तो दिख रहा है। अब ब्लेसर थोड़ा थोड़ा लेके पहले झड़काएँ, फिर लगाएँ। थोड़ा थोड़ा ब्लेसर ज़्यादा डार्क न लगाएँ, ज़्यादा गंदा लगता है। थोड़ा थोड़ा लगाया था मैंने। लिप लाइनर से पहले शेप बनाएँ। मैं पहले लिप लाइनर से शेप बना रही हूँ। इस तरह होठों की शेप, उसके बाद लिपस्टिक लगाएँ। इसी से फुल कर दें थोड़ा थोड़ा लगा के पूरे होठों पे। इस तो बहुत अच्छी शेप बन जाए, फिर लिपस्टिक लगा ले। नेचुरल फेस लग रहा है, ऐसे लिपा पोता फेस नहीं लग रहा। प्लीज़ आप कमेंट में बताना आपको वीडियो कैसी लगी। कमेंट करके बताया करो जी वीडियो कैसी लगी आपने। इसी से फुल कर लूँगी। ऐसे करने से बहुत अच्छी शेप बन जाए। हेयर स्टाइल की वीडियो मैं अगली वीडियो में डालूँगी। ये बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाए, इसलिए मैंने ये फिक्सिंग मेकअप फिक्सर, ये था इसका फाइनल लुक।